नहीं होतेंगे, नहीं होतेंगे, इस ऑफ मिनने तक नहीं होतेंगे Law is a very powerful weapon, लेकिन आप इस हतियार से किसे बचाते हैं, इस से जरूरी और कुछ नहीं होता एक तो तेरे पास जमीन का पटा नहीं है और ना ही राशनकाड है यहां तक की वोटर लिस्ट में नाम तक में इनके काथी क्या है इसमें टेश को आजाद हुए पचास साल हो गए लेकिन इनके पास एड्रिस प्रूफ तक नहीं है कौन सा कानून कहता है कि एक आदमी पर एक ही केस लगाओ हर बकरे पे दो दो केस ठोक दो चाहे कितने भी पीडितों हर एक को इनसाफ के लिए लड़ने का हक है और इस अदालत का फर्ज है कि वो उन्हें इनसाफ दिला है जो चोरी हमने नहीं कि उसे कबूल है कैसे हिसाफ माइलोड्स पुलीस ने हर कदम पर कोट से छूट का है उस देवर उसने बेचे उसके अमरे पास एविडेंस है तीनों फरार हो गए उसका एविडेंस भी है चोरों को ट्राइवल बताकर पॉलिटिक्स मत कीजिए मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कोई गलती कर रहा यह केस नहीं एक स्कैंडल है यह लोकल पुलीस के हाथों में होना ही नहीं चाहिए इस केस को सीबियाई को सौफ दीजी अरा सच क्या है पुलीस बता तो नहीं है इस सच के पीछे न जाने कितने जूट है हमें सीबियाई इंक्वाइरी चाहिए माई लॉड्स यह केस तो दिन बादिन उलश्टा ही जा रहा है सीम तक पहुंचने से पले इस केस को बंग करना होगा वैसे भी गुनेगारों का साथ अक्सर कई लोग दिया करते हैं सर बेगुनाहों का कौन देगा उन्हें हमी से उमीद है पल भर में चारो जोपणियों को जला दूना हाँ गणतंत्र को इस तेश में बचाने के लिए कभी कभी ताना शाही की सरूरत पढ़ती है चंद्रू कानून तो अंधा है ही पर अगर आज ये कोट गूंगा भी हो गया तो मुश्किल हो जाएगी चंद्रू और दस दिन में कौन से राज खुल जाएंगे मैं चाहता हूँ उस मासू मादिवासी औरत को इंसाफ मिले कोट इंसाफ नहीं करेगी तो मैं सड़क पर उत्रूंगा सिर्फ कानून ही मेरा हथियार है दाट्स अल